खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और एबिपी न्यूस को सब्सक्राइब कीजिए कोलकता बना सियासी रड ममता का धरना तीसरे दिन जारी मोदी सरकार के खिलाब हला बोल ममता बोली जान दे दूँगी लेकिन पीछे नहीं हटूँगी सीबियाई की याचिका पर आद सुप्रीम सुनवाई बंगाल के सियासी उठापटक पर बड़ी कवरेज लगातार नमस्कार ये एक ऐसी खबर है जिसने पूरे देश का ध्यान अपती ओर खीच लिया है ये खबर सिफ पश्रम बंगाल में जो जबर्दस सियासत हो रही है उस तक सीमित नहीं है ये राश्वे परिद्रिश्य में सीधे सीधे मोदी बनाम ममता बनर जी बन गया है वो अब तक खत्म नहीं हुआ है बलकि उसकी गर्मी बढ़ती ही जा रही है कोलकता में छापा मारने आई सीबी आई गिरफ्तार हो गई सुप्रीम कोट तक मामला पहुंच चुका है सुप्रीम कोट में इस मामले पर सुनवाई हुनी है ममता बनर जी अपने स्टन्ट से हटने को बिलकुल तयार नहीं अरत strict घंटे से धरना कर रही है और आज सुप्रीम सुनवाई हुनी है इस मामले पर सवाल उठ रहा है ममता बनर जी की एक गांधी गिरी है जो गांधी जी के मूर्ती के ठीक नीचे धरने पर बैठी है या दादा गिरी है कि उनके सिवा पश्चिम बंगाल में किसी की नहीं चलेगी ममता सरकार ने योगी का हेलिकॉप्टर आपको याद होगा बालूर खाट और राइगंज में राली के लिए उतरने नहीं दिया था और इस दिन बड़ी विचितर सी हमने तस्वीर देखी थी कि योगी आदितनात को फोन पर संबोधित करना पड़ा था राली को लेकिन योग योगी आज फिर पुरुलिया में राली करेंगी कैसे करेंगे हेलिकॉप्टर उतरने की जाज़त तो आज भी उन्हें नहीं मिलेगी तो इस आशंका के कारण अब एक रननीती बनाई गई है योगी लखनव से हेलिकॉप्टर से ही उड़ेंगे लेकिन हेलिकॉप्टर जार अखंड के बोकारों में उतर जाएगा और फिर बोकारों से सडक के रास्ते योगी पुरुलिया पहुंचेंगे बोकारों से पुरुलिया के बीच 54 किलो मीटर की दूरी है तो ममता सरकार भले ही बीजेपी और उनके नेताओं के हेलिकॉप्टर को अपनी जमीन पर ना उतर कर रहे है पंकज जा हमारे साथ जुड़ गया है पंकज बिलकुल आरपार की लडाई हो गई है और इस आरपार की लडाई में योगी आदितनात ने ये जो रणनीती तयार की है इससे कैसे देखा जाए ममता हेलिकॉप्टर ना उतरने दे बंगाल की जमीन पर में थी रैली और बीजेपी के जो शक्ति सम्मेलन था उसमें योगी आदितनात नहीं जा पाये थे चुकि हलिकॉप्टर की लैंड करने की पर्मिसन ममता सरकार ने नहीं दी तो फिर उन्हें फोन से रैली को सम्भोधित करना पड़ा आज दो जगत थी रैली एक तो हो जाएंगे हलिकॉप्टर से हलिकॉप्टर से 54 किलो मिटर दूर पड़ता है फिर वहां जाकर कि वो रैली को सम्भोधित करेंगे चुकि हलिकॉप्टर लैंडिंग की तो पर्मिसन मिली नहीं लेकिन इसी चकर में बांकुरा की रैली आज उन्हें रद करनी पड़ी है तो मम्ता के हलिकॉप्टर लैंडिंग की पर्मिसन ना देने का तो निकाला है तो इस तरह की रणनीती और प्रोटोकॉल दोनों साथ साथ कैसे चलेंगे देखें बात किसी भी लोकतंतर में इस तरह की चीज़ें अच्छी नहीं है लेकिन मुझे याद है जब आपको याद होगा यूपी में भी इस तरीके से असदुद्दीन ओवैसी को भी रैलिया करने की जाद नहीं दी जा रही थी एक तरीके से देखें तो ममता और वर्सिस बीजेपी पसी मंगाल में इस तरीके से महाल बनाने की है जहां तक बात रही प्रोटोकॉल की तो उनके सुरच्छा के लोग पहले ही पहुंच चुके हैं और आज वो बोकारों से हेलिकॉप्टर से तो नहीं बाई सड़क बाई रोड वो जा रहे हैं पुरुलिया जहां वो रैली करेंगे योगी आदितनाथ बिलकुल पंकर जी एहम जानकारे आप हमें दे रहे हैं कि ममता के साथ लोहा लेने की तैयारी में पूरी तरह से योगी आदितनाथ योगी आदितनाथ ही क्यों पूरी बीजेपी ममता के सामने जुकने को तैयार नहीं है हमारे साथ एभी पिन्यूस की कंसल्टिंग एडिटर मेरे वरिष्ट से योगी सुमित अवस्ति भी मौजूद हैं जहां ममता बनजी धरना कर रही हैं सुमित मैं आपके पास आऊंगी लेकिन उससे पहले सवाल ये आपके मन में जरूर होगा कि ममता धरना क्यों दे रही है एक लाइन में समझने की कोशिश करें तो ममता क्या चाहती हैं धरने पर बैठी हैं तो क्यों धरना खत्म होगा तो कैसे ममता की पार्टी की नेता डेरेक ओब्रायन के बयान से जो समझ में आता है उससे यही लगता है कि ममता की लड़ाई मोदी की सरकार के जाने तक ऐसे ही चलती रही है, मतलब क्या तब तक बंगाल की सरकार यूँ ही सड़क पर धरना देती रहेगी? इसका समादान, यह जो 22 हम लोग एक साथ, एक खटा मेर के हम लोग जो ऑपोजिशन है, एंड गेम है, मोदी और अमित्र शाह का बीजेपी गवर्मन्ट यहां दो तीन मैना में हटाना है, क्योंकि देश बचाना है, समविदान बचाना है और हमारा जो सेंटर स्टेट फेडर करना है, और यह जो भी करना है, हम लोग एक साथ, एक खटा मिलके करेंगे, यह फोकस है, और यह जो करप्शिन का मुद्दा है, सबसे करप्ट, सबसे ब्रश्टचार, आमित्र शाह और मोदी जी का भीजेपी है. समविदान बचाने की बात ममताबनार जी करना है, वो धरने पर बैठी हुई है, लेकिन यह भी तो अन्प्रेसिडेंट है कि धरने पर बैठी हुई, कैबिनेट जो है, वहाँ पर स्टेट का बजट अपरूव हो रहा है, क्या यह समविदान की डूटी राजी के प्रति नह आप सुन लिजिये, जब in difficult times it calls for difficult measures, काम तो हो रहा है, और देश देख रहा है, बंगाल देख रहा है, काम तो हो रहा है, काम तो हो रहा है, आज important day है budget का, तो budget का meeting side में हो रहा है, और काम भी होगा, धरना भी होगा, और एक चीज़, Parliament में जो coordination जो हो रहा है, और opposition parties को, यह important है यह सब क्यों शुरू हुआ, यह जो attack हुआ ना थ्रिनामोल या opposition, यह क्यों शुरू हुआ, शुरू हुआ क्योंकि 19 January में, 22-23 opposition parties, एक अठ्था मिलकर, कलकत्ता में, एक very good meeting, और meeting के बाद, बड़ा meeting के बाद, 30-35-40 लाक आदमी थे, और उसके बाद और एक meeting हुआ, planning के समझ किया जे, इसके 3-4-5 बहुत important leader है, तो चलो उसको आगे, you know, attack them first, so that is the reason for this political attack, meeting में कुछ दम नहीं था, तो यह सब नहीं होता आप सुन रहे हैं, डरेक ओब्राइन को बहुत साफ कह रहे हैं कि ममता सरकार अपनी मांगे पूरी होने तक यूहीं धरने पर बैठी रहेगी, और कामकाज भी करती रहेगी, सडक से ही, अब सवाल ही है कि ममता बनर जी आखिर चाहती क्या है, सीधर रुक करना चाहेंगे उ जो वो और उनकी सरकार धरना खत्म करते हैं, देखिए धरना खत्म कब होगा, मुझे लगता नहीं कि इतनी जल्दी होगा, क्योंकि ममता बनर जी जो बीटे अर्तिस घंटे से जसाब नहा बता रही हैं, यहां बैठी होई हैं, मैं चाहूंगा पहले दोनकी तस्वीर देख लना चाहिए, एक सुप्रीम कोट का फैसला, और दूसरा, यहां पे कुलकाता में हाई कोट की भी सुनवाई है, जिसमें कलकता, जिसमें वेस्बेंगॉल सरकार गई हुई है, जो सी बी आई की ओपर एट्रोसिटी की बात कर रही है, और यह कह रही है, कि हमारे अधिकारिय यहां धरने पर बैटी है, लेकिन काम कर रही है, कैबिनेट की बैटक कल यहीं पीछे हुई, कल पुलिस इन्वेस्टेज्योर सरिमनी जो होनी थी, अलंग करन समारों, वो यहीं धरना इस तरल पर हुआ, तो ममतब एनरजी के इवेंट्स पूरे हो रहे है, लेकिन सवाल जो इतने नेताओं ने कर शाम को भाशर दिये, जो यहां गीत चले, जो यहां कारिकम हुआ, उसमें भी एकी बाते थी, कि ममतब एनरजी खुद यह नहीं कर रही है, लेकिन मुद्दा उठा के जिस तरह से वो धरने पर बैठी है, अब बाकी विपक्ष के नेता, उनकी पीछे आकर के एक तरह से धुरी बनाते हुए उन्हें विपक्ष एक्ता की बात कर रहे हैं, और पश्चिम बंगाल में सम्विधान बचाने के साथ साथ ममतब अनरजी की पार्टी और उनके समर्था कह रहे हैं कि उन्हें अब दिल्ली लेकर जाना है, जैसा हमने कहा कि यह मोदी बनाम ममता की लडाई साथ तोर पर नजर आ रही है और इस पर सुप्रीम कोर्ट में आज हम सुनवाई हुनी है